गुड मॉर्णिंग लास हम लोग परसेंटेज रोल रहा थे परसेंटेज में एक्जामपल हमने आपको पूरे पढ़ाये थे और पूरे एक्जामपल मैंने बहुत ज्यादा स्पीड ने पढ़ा दिये थे तो बच्छों का समझ में आया तो कमेंट करो अगर लगता है कि आप नंबर से लेके 35 नंबर तक सवाल हैं यह सारे सवाल जो हैं solve करने वाले हैं ठीक है आप लोग ने solve करिए अगर कोई दिक्कत होती है तो आपको खुरा दिये जाएंगे जो question language वाले हैं वहाँ से start करते हैं सारे question बहुत आसार है पहला सवाल यह है एक भिन्ने के अंस में 25% क विद्धी जो परिवरतन अंस में होता उसे हर में करते हैं और जो हर में होता उसे अंस में करते हैं और पांच वोटे नो प्राफ्ट होता आपसे यह बुला गया है आपने 25 से काटा 8 25 से 5 5 5 आंसर 8 वोटे 9 उमीद कोशन समझ भी आ गया होगा आपको मैं type पला चुका कुशन अंबर 36 देखिएगा सवाल क्या है एक भीने के अंस में 220 परसंट की रिद्धी अंस में 220 सो में जोड के लिखते हैं 320 लिखा और हाल में 200 परसंट की रिद्धी तो हमने 200 लिखा ऐसा करने पर हमें 4 पांस प्राफ्ट होता है हमें 4 पांस लिखा 0 से 0 4 से काटा 8 5 से का पांच तौप का अंसर 5 बटे 8 और यहापके क्वश्चंगा अंसर हो गया 5 बटे 8 अगला है कुशन अंसर 37 काया कुश्चंग 12-27 है एक भीने के अंस में 200 परसंट की रिद्धी अंस में 200 आ परसंट कि रिद्धी तो आप कितना लिखेंगे 300 और हर में 400 परसंट की रिद्ध हट आपका अंसर एक स़ई 3.4 अगला कुस्षिंव你ा है ाधे घंटे का एक मिनट 10 सेकेंड एक मिनट 10 सेकेंड का कौन सा हिस्सा है इस में बोला आधे घंटे का तो आधे क्लियों कितने minute हुए तो आपके 5 final हुए त Danna- गे में जो मिनट हो गया गहा ini मिनट हुए, second में change किया, तो गुने साथ हुआ, एक मिनट 10 second तो आपका सत्र सेकेंड हुआ, कौन सा हिस्सा है, तो प्रस्ट, 2-0 से 2-0 चल गए, तो आपका मिला सत्र बटे 18 18 से भाग दिया, 18 तहीं चाहुआ 3.9 कुछ आएगा, आपने दिखा 3.89 तो यह आपका तो गुने 1000 कर दिया, कितने प्रस्ट यह हो गया, 4, 2-0 से 2-0, तो एक बटे 4 को मतलब 0.25 परसंट तो आपका आंसर हो गया 0.25 परसंट, ठीक है कुछ नम्बर 45 क्या है, कुछ नम्बर 45 देखिएगा कुछ नहीं बुला गया 2 कुंटल, धाइक लोका कितने परसंट है तो आपका 2 कुंटल हुआ 2 कुंटल में, एक कुंटल में आपका होता है 100 केजी, तो 2 कुंटल में 200 केजी हो गया, 200 केजी धाइक लोका कितने प्रस्ट है अपने पॉइंट आया, 0 हुआ, इससे भाग दिया तो 8 आ गया तो आपका answer हो गया यह हो गया C 100 तो आपका answer हो गया 8000% यह आपका answer हो गया अगला question ने 75 ml 1.75 लीटर का कितने प्रस्थ है तो देखेंगे 75 ml स्भाइब आपको बुला है 75 ml तो यह हो गया 75 9 graduated आगे बुला गया 100 1.75 तो यह आपका 175 आपको मालूम है जान दीजेगा पर दीजेगा दीखे सबसे पहले होता है किलो फिर होता है हेक्टा इसके बाद होता है डेका इसके बाद होता है मीटर फिर सबसे नीचे होता है मिली यह होता है सेंटी और यह होता है डेसी तो आपको इस चीज मालूम होगी एक किलो में 10 हेक्टा, एक हेक्टा में 10 देका, एक डेका में 10 मींटर, एक मींटर में 10 देसी, एक डेसी में 10 सेंटी और एक सेंटी में 10 मिली अब question यह था कि उसने बोला गिए 75 ml तो 75 ml 1.75 लीटर का तो आपने लीटर को मिलीटर में चेंज किया तो गुणे 1000 कराएंगे तो आपका हो गया 1750 का कितने प्रेसे था तो 100 का गुणा यह से कड़ गया अपने इसे काटा 25 से तो 3 आ गया काटा 25 से 7 आ गया और 30 बटे 7 आ गया तो आपका आंसर हो गया 4 सही 2 बटे 7 प्रेसे न उमीदे कोशन आपको समझ में आ गया होगा अगला कुश्चन है कि बता ये 30 कुंटल 2 मेट्रिक टन का कितने प्रस्यत है देगे आप बोला गया 30 कुंटल 30 केजी 2 मेट्रिक टन तो आपका हो गया 20 1 मेट्रिक टन ये 10 कुंटल होते है तो आपका हो गया 20 2 मेट्रिक टन का कितने प्रस्यत है तो आपका अंसर हो गया 150 प्र 7.2% का मतलब बटे में 100 पॉइंट आया 0, 1,0 से 1,0 कट गए तो निचे का मिला 100 अब देखिए आपने 8 को लिखा 8 को आप क्या लिख सकते हैं रूट के बाहर लिखेंगे तो तो 2 गुडें, 2 गुडें, 2 अब 7 क्या लिख सकते हैं 2 गुडें, 2 गुडें, 2 गुडें, 3 गुडें, 3 तो ऐसा आपका हो जाएगा और बटे में कितना है 100 है, जैसका आप रूट निकालेंगे तो एक बार, दो बार, तीन बार तो तीन बार का मतलब एक बार क्या बाहर आ गया 3 बार है तो 2 गुणे 2 गुणे 2 पहर आ गया और 1 3 बार आ गया तो 3 हो गया और बटे में कितना हो गया 10 तो यह आपका कितना हो गया 8-3-4, 2.4 आपका आंसर हो गया 2.4 उनमीदे कुश्चन आपको समझ में आगया होगा ठीग है उसने बुला उस भिनिक के अंस में 5% की रदी अंस में 5% की रदी तो 100% हुआ हर में 8% कमीटो 90 हुआ तो असर करने पर 15 पटे 16 प्राप्त होता है 15 पटे 16 आपने 23 से कटा 4, 23 से कटा 5, 4 से कटा 4, 5 से कटा 3 तो आपका अंसर हो गया 3 पटे 4 इसको समझने करें आप लोग बेसिक विडिव जोब देख लीजिए गा मैंने आपको होगा सब्सक्राइब कैसे कि मिया राता है ठीके अगला कुस्ण कर राप्र दीजिए कोश्ण नंबर क्या है 45 देखे रहां दीजे कोश्चन को दो संख्या एक तीसरी संख्या से क्रमसा 30% और 40% रदिक हैं दूसरी संख्या से पहली संख्या का प्रस्षत क्या है पहली संख्या तो दूसरी संख्या से मतलब 140 से पहली संख्या का प्रस्षत मतलब 133 का कितने प्रस्षत है यह से कड़ गया और में क्या मिल लाएगा यह मिल लाएगा 1300 बटे 14 आपने 2 का भाग दे दिया तो यह मिल लाएगा आपका 650 बटे 7 साथ से भाग दे दिया तो आप साथ से भाग देदेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा बानवे सही छे बटे साथ तो यह आपको आंसर हो गया बानवे सही छे बटे साथ यह आपको कुश्ण में 45 हो गया कुश्ण में 46 से में ऐसे ही है question ध्यान दीजिए गर question पढ़िएगा 46 number question क्या है ध्यान दीजिए 2 संख्या 1-3 संख्या से क्रमसा 12% और 25% अधिक है देखि 2 number एक तीसे number से तो पहला अधिक होगा 12% अधिक और ये अधिक होगा 25% अधिक एक तीसा number हमने 100 माली है आप उसने बुला कि बतागी पहली संख्या दूसी संख्या का कितने परसेंट है देखि पहली संख्या मतलब 100 12.5 दूसी संख्या मतलब 125 का कितने परसेंट है तो आपका आंसर आगे 90 परसेंट ये आपका आंसर हो गया 90 परसेंट तो आपका 46 हो गया question 47 क्या है सब्सक्राइब कुश्चन ये A की आ, B की आ से 10% अधीक है, A की इंकम, B की इंकम से 10% अधीक है, तो 10 अधीक हो गई, तो ये कितना कम है, कितना कम है, 10 किसे कम है, 110 से कितना कम है, 100 का गुना, ये इससे कड़ गया, तो आपको मिला 100 बटे 11, मतलब 9 से 1 बटे 11, और यह आपका अंसर हो गया, 9 से 1 बटे 11, अगला question है, question आपका अंसर हो गया, ब्रवय्टियस ने से मुला गिया। का question है क्या जहां को जेगा सब्सक्राइब दिपक की उचाई से 60-5 नठीक है तो अनिल बटे आठ और तीन बटे आठ का मतलब आपका अंसर हो गया 30.30 प्रसंट या आपका अंसर हो गया 37% अगला है क्ष़श्ण नमबर बावन क्या है ध्षयन दीजिए कोश्चिन पूला गया यह धी X Y से दस प्रसट नदीख है देगा पुला कि एक्स Y से 10 प्रेशन दीख एक्स का महान Y से 10 प्रेशन दीख है तो AQ से कम में 10 है तो आपका अंसर हो गया 100बटे 11 मतलब 9 से 11 प्रेशन थीस हो गया है अगला Q parte 3 5 क्षोचन साथ 9 कए 10 कम है तुढ़िव चैसे कि Tevo Prime कि एक हिकम पीकियो से 20% कम है तो यह 80 हो गया यह जादा कितना है 20 किस से जादा है 20 किस से जादा है तो यह 80 हो गया कितने परस्ट हो गया तो आपका आंसर हो गया 25 यह आपका आंसर हो गया अगला कोश्चन बुला गया है कोश्चन नमबर आपका है कोश्चन अमगर 54 54 नमबर कोश्चन काया ध्यान दीजाएगा समझेगा यदि A की आए B की A से 25 परषन कम हूँ A की इंकम B की इंकम से 25 परषन कम हूँ तो B की इंकम A से कितनी जादा है कितनी जादा है 25 किसे जादा है 75 से तो आपका आंसर आ गया 33 से 1 बटे 3 परषन और यह आपकी question का answer हो गया अगला question अमरे 25, question मरे 25 क्या ध्यान देजिएगा question को पढ़िएगा पहले सवाल की बुला A की income, B की income की 50% कम है, A की income B की income से 50% कम है A की income, B की income से 50% कम है तो यह ज़्यादा कितनी है, 50 किस से ज़्यादा है 50 से तो आपका answer हो गया 100% और यह आपका answer हो गया अगला question number 56, question number 56 क्या है ध्यान देजिए, question बढ़िएगा समझिएगा question है बुला गया है कि A का 60%, तो A का 60% का मतलब 3 बटे 5 हुआ प्रावर बुला B का 3 बटे 4 यह आपका answer हो गया पांचन पांचन पांच चार देखिए, आपके सवाल जो हो गया है, question फिफ्टी स्टिक्स तक हो गया है फिफ्टी स्टिक्स के बाद अगले question में आगी जो start करेंगे, question आगी आगे start करेंगे तो बच्छों आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताईएगा इस पीड अगर कम है तो भी comment करेंगे, जादा है तो भी comment करेंगे उमीर सारे question आपको समझने आ रहे होंगे